बच्चों अब हम करने वाले हैं क्वेश्चन नंबर नाइन्थ और क्वेश्चन नंबर नाइन्थ यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको डायग्राम भी गिवन है। अ, थोड़ा सा यहाँ पे आ, कुछ काफी अच्छा डायग्राम यहाँ पे बना रखा है, तो, तो क्या कर सकते हैं, चलो देखते हैं। यहाँ पे एक डायग्राम है बहुत अच्छा सा, दो लाइन गिवन है, y equals to x plus one, ये एक ये वाली इक्वेशन देखिए इस लाइन की, और y equals to under root three x minus one, ये वाली इस लाइन की इक्वेशन है, ठीक है। ये दोनों लाइन की इक्वेशन दे रखी है मुझे, और मुझे यहाँ डिटरमाइन करना है थीटा, यहाँ पे ये वाला एंगल मुझे फाइंड करना है। बड़ा ही इजी क्वेश्चन है ये, बहुत ही इजी क्वेश्चन है, ठीक है। मैं एक काम करता हूँ, ये डायग्राम यहाँ नीचे ले आता हूँ और फिर ये क्वेश्चन करते हैं। तो बच्चों देखिए यहाँ पे डायग्राम मैंने नीचे ले आया हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ ये वाला थीटा मुझे चाहिए, राइट। अब ये वाली एक स्ट्रेट लाइन, इसकी इक्वेशन ही गिवन है मुझे, ये एक स्ट्रेट लाइन है, ये इसकी इक्वेशन ये है। तो इस स्ट्रेट लाइन से यहाँ से मैं इसका थीटा निकाल सकता हूँ, स्लोप निकाल सकता हूँ, मतलब मैं इसका इस वाले एंगल का। तो देखिए यहाँ पे क्या होता है, देखिए इसका मैं इस इक्वेशन को देखता हूँ, ठीक है, ये वाली इक्वेशन को, तो देखो y इक्वल्स टू यहाँ पे x प्लस वन है, राइट। अब अगर मैं y equals to m x plus c से इसको कंपेयर करूंगा तो मेरे पे यहाँ से स्लोप आ जाएगा। तो यहाँ से इन दोनों को कंपेयर करो तो देखो यहाँ पे स्लोप क्या होगा मेरा, इस इक्वेशन का स्लोप हो जाएगा मेरे पे कितना, देखो y equals to one into x plus one. तो ये, ये m इसको सेटिस्फाई कर रहा है, इसका मतलब इस लाइन का जो स्लोप है वो कितना है, m है। इस लाइन का जो स्लोप है वो वन है, मींस m जो है मेरा वो वन आ जाएगा। इसका मतलब क्या कि जो ये थीटा है ना, ये जो थीटा है ये 45 डिग्री होने वाला है, है ना। ये तो आपको पता है क्यों होने वाला है ना, है ना। ये जो स्लोप है वन है, तो इसका मतलब वो क्या होगा, टेंजेंट। टेंजेंट थीटा कब होता है, टेंजेंट कौन से थीटा में होता है वन, तो ये 45 डिग्री में होता है। तो ये जो, ये जो थीटा है, ये वाला जो एंगल है, ये जो स्लोप है, ये मेरे पे आ गया 45, ठीक है, ये 45 आ गया। अब मैं इस वाली लाइन का स्लोप भी निकाल लेता हूँ तो यहाँ से वो आएगा, ठीक है, ये वाला एंगल होगा वो, ठीक है, तो वो भी मैं निकाल लेता हूँ। तो यहाँ से मैं निकालता हूँ, देखो इस लाइन को अब मैं y equals to m x plus c के साथ कंपेयर करता हूँ तो मुझे क्या आ जाएगा, यहाँ से इस वाले का स्लोप आ जाएगा। तो देखो इसको मैं इससे कंपेयर करता हूँ y equals to m x plus c से या माइनस सी से, जो भी है। तो देखो m यहाँ पे मेरे पे अंडर रूट थ्री आ रहा है, अंडर रूट थ्री आ रहा है, ठीक है। जो स्लोप है वो, वो कितना आ रहा है मेरे पे, अंडर रूट थ्री। और अंडर रूट थ्री कब होता है मेरे बच्चों, अंडर रूट थ्री कब होता है, अंडर रूट थ्री कब होता है, थीटा कब होता है अंडर रूट थ्री में, तो ऑब्वियसली बात है थीटा जो होता है वो सिक्सटी डिग्री में होगा। तो देखिए मेरे पे ये क्या आ गया, ये फोर्टी फाइव है, ये सिक्सटी है, तो यहाँ पे कुछ ऐसा ट्रायंगल बन रहा है, लेट सपोज देखो ये ऐसा करके ट्रायंगल बन रहा है, ठीक है।
हम्म ऐसे कर कर ये ट्रायंगल बन रहा है, ठीक है। देखो ये थीटा है, ये है मेरे पे 45 और ये है मेरे पे कितना 60। अब मुझे कितना चाहिए, थीटा चाहिए। तो यहाँ पे आप सीधे सीधे देख रहे होंगे कि भाई इंटीरियर, दो एंगल के इंटीरियर एंगल का सम इसके एक्सटीरियर एंगल के बराबर होता है, तो वो आप लिख सकते हो कि भाई exterior angle equals to sum of interior opposite angles. तो देखो यहाँ पे मैं बोल सकता हूँ कि भाई 60 इक्वल्स टू 45 डिग्री, यहाँ पे डिग्री भी लिखना है ना, तो ये 45 डिग्री है जो इधर आ जाएगा, शिफ्ट हो जाएगा, और जो थीटा हो जाएगा यहाँ से पे मेरे पे कितना आ जाने वाला है, थीटा आ जाएगा मेरे पे 60 माइनस फोर्टी फाइव, राइट, तो 5 और ये हो जाएगा 15 डिग्री। तो ये जो थीटा है मेरे प्यारे बच्चों, ये आ गया मेरे पे कितना 15 डिग्री। तो ये जो थीटा है ये मेरे पे 15 डिग्री आ जाएगा, है ना। तो देखिए बहुत ही इजी होते हैं क्वेश्चन को समझना, अच्छे से समझना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं बच्चों, हम करने वाले हैं टेंथ क्वेश्चन, और टेंथ क्वेश्चन भी बहुत ही ईजी है। क्या कह रहा है, find the value of P given that the line. अब यहाँ पे एक स्ट्रेट लाइन आपको गिवन है, passes through the point four comma four. अब यहाँ पे देखो मैं आपको ना एक अच्छे से तरीके से बताता हूँ कि यहाँ पे लेट सपोज एक कार्टेशियन प्लेन है और यहाँ पे एक पॉइंट है, अ, माइनस फोर कॉमा फोर, तो यहाँ पे माइनस फोर कॉमा फोर लिख लेते हैं, एक दो तीन चार, ये माइनस फोर हो जाएगा और कॉमा फोर, कॉमा फोर ऊपर होगा, एक दो तीन चार। मैं एज इट इज ऐसे ही एक आपको बताने के लिए बता रहा हूँ कि माइनस फोर कॉमा फोर एक, अ, पॉइंट है और वहाँ से एक, अ, स्ट्रेट लाइन पास होती है, ठीक है। जैसे कि ऐसे करके मैं एक स्ट्रेट लाइन बनाता हूँ, लेट सपोज कर लेते हैं एक स्ट्रेट लाइन है, ठीक है। तो एक स्ट्रेट लाइन पास होती है और ये जो स्ट्रेट लाइन है इसकी, अ, इक्वेशन आपको गिवन है y upon two equals to x minus P, और यहाँ पे ना आपको पी निकालना है। तो ऑब्वियस सी बात है ये जो पॉइंट होगा, ये जो पॉइंट होगा ये सेटिस्फाई करेगा इस इक्वेशन को। तो मैं क्या करता हूँ, ये वाला, ये x है, ये y है, तो मैं इस x और y को इस इक्वेशन में सेटिस्फाई करने के लिए मैं इस इक्वेशन में इसको पुट करता हूँ, यहाँ से मेरे पे p आ जाने वाला है, है ना, क्योंकि ये, ये जो, ये जो पॉइंट है ये स्ट्रेट लाइन इसी से होते हुए पास होते हुए जा रहा है, तो ये इसको सेटिस्फाई करेगा, है ना। अगर मैं ये वाला, ये वाले पॉइंट्स इस पे रख दूँगा तो यहाँ पे बस मुझे कुछ नहीं करना, देखो y upon two equals to x minus p. अब यहाँ पे देखिए, अ, यहाँ पे x है मेरे पे माइनस फोर और y है मेरे पे फोर, तो यहाँ पे देखिए y मेरे पे फोर है तो y मैंने फोर रख दिया, four upon two equals to x मेरे पे माइनस फोर है तो माइनस फोर माइनस पी, तो यहाँ पे इसको काटूँगा ये हो जाएगा टू, ये माइनस फोर है इधर आके क्या हो जाएगा प्लस फोर, तो ये यहाँ पे देखो ये हो जाएगा four plus two equals to minus P. तो यहाँ से जो मेरे पे, आ, पी आ जाने वाला है, ये माइनस इधर शिफ्ट कर दूँगा तो ये हो जाएगा माइनस सिक्स, तो पी की वैल्यू जो आई मेरे प्यारे बच्चों वो आ गई माइनस सिक्स। तो देखिए कितना प्यारा क्वेश्चन है, बहुत ही इजी क्वेश्चन है और बहुत ही इजी क्वेश्चन ही आते हैं बोर्ड में, इस चैप्टर से रिलेटेड से तो बहुत ही इजी आने वाले हैं ना, तो बिल्कुल घबराना नहीं है। नेक्स्ट करते हैं चलो।
ऐसी बिल्कुल सिमिलर क्वेश्चन है टेंथ के तरह वैसे ही हमारा इलेवंथ क्वेश्चन है, बिल्कुल सिमिलर है, बहुत ही ईजी है। कह रहा है एक पॉइंट है let suppose A comma two A यहाँ पे मुझे पॉइंट्स नहीं दे रखे तो मैंने इमेजिन कर लिया कि वो फ़र्स्ट क्वाड्रेंट में होगा, कहीं पे भी रख लो, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं, क्योंकि इसमें तो हमें दे नहीं रखा ए टू ए कुछ भी दे रखा है तो मैं यहाँ पे रख लेता हूँ इमेजिन कर लेता हूँ, और एक स्ट्रेट लाइन है जिसकी इक्वेशन है ये। तो भाई अगर ये इस पे लाई कर रहा है तो ऑब्वियस सी बात है, अगर मैं ये वाले पॉइंट इस पे रखूँगा एक्स की वैल्यू यहाँ पे और वाई कोऑर्डिनेट्स की वैल्यू यहाँ पे तो इसको सेटिस्फाई करने वाला ये है ना? तो मैं इसको रख देता हूँ, इससे मेरी ए की वैल्यू आ जाएगी। तो देखिए ये एक्स एक्सिस पे ए है वाई एक्सिस में मेरा टू ए है। तो मैं एक्स एक्सिस पे रख देता हूँ two A upon two equals to three into x के जगह रखूँगा मैं ए माइनस सिक्स। तो यहाँ से टू से टू कैंसिल आउट तो ये हो जाएगा A equals to three A minus six. ठीक है, एक काम करता हूँ, इस माइनस सिक्स को मैं लेफ़्ट हैंड में ले आता हूँ और इस प्लस ए को मैं राइट हैंड में ले आता हूँ। ठीक है, क्या बात है। तो ये हो जाएगा six equals to three A minus A, क्या बात है। फिर ये हो जाएगा six equals to two A. ठीक है, यहाँ से मैं इसको कैंसिल आउट करता हूँ तो ये हो जाएगा टू थ्री जा सिक्स। तो जो मेरे ए की वैल्यू आने वाली है मेरे प्यारे बच्चों, वो आ गई थ्री। ठीक है, तो मुझे यहाँ पे शायद ए की वैल्यू ही निकालनी थी, find the value of A, तो बड़े इजीली हमने ये कर लिया। अब हम करते हैं बच्चों ट्वेल्थ क्वेश्चन। अब हम करने वाले हैं ट्वेल्थ क्वेश्चन और बड़ा ही इजी क्वेश्चन है बच्चों। देखिए ये क्या कह रहे हैं, ग्राफ ग्राफ है गिवन मुझे, ठीक है। यहाँ पे देखो मैं इसको ना बहुत ही, मैं आपको ऐसा करने वाला हूँ कि आपको ना क्वेश्चन करने में मजा आएगा। ऐसे नहीं होना चाहिए यार कि बस टीचर ने करा दिया और हमने कर लिया, है ना, ऐसा नहीं सीन होना चाहिए ना। एक ग्राफ है जिसकी इक्वेशन है y equals to m x plus c, मतलब एक स्ट्रेट लाइन है जो इन दो पॉइंट को कट करता है, ठीक है। तो देखो मैं इसको प्लॉट कर देता हूँ, वन फोर यहाँ पे होगा वन, मैं एज्यूम कर रहा हूँ, ठीक है, यहाँ पे वन एक दो तीन चार, ये मैं एज्यूम कर रहा हूँ वन फोर, यहाँ पे वन कॉमा फोर और माइनस टू कॉमा फाइव, एक दो और माइनस फाइव होगा एक दो तीन चार पाँच। तो मैं यहाँ पे इसको एज्यूम कर लेता हूँ minus two comma minus five को, ठीक है। यहाँ से एक स्ट्रेट लाइन है, हाँ ये एक स्ट्रेट लाइन है, let suppose this is my straight line, okay okay, एक सेकेंड इसको थोड़ा तमीज से बना लेते हैं, ठीक है, नहीं तो आप भी चिढ़ जाते हो यार क्या बना रहा है ना। चलो, अरे यार ये क्यों बननी, बन क्यों नहीं रही है, चलो कोई नहीं, नहीं बन रही तो हम बना देते हैं, एक ये और एक ये पॉइंट, ठीक है। अब यहाँ पे देखो मैंने एक स्ट्रेट लाइन तो बना दी, इन दोनों पॉइंट को कट कर रही है। इसकी जो इक्वेशन है, ये वाली इक्वेशन, ये है y equals to m x plus c, okay जी। अब यहाँ पे देखिए मैंने आपको बताया था टू पॉइंट फॉर्म है, एक एक स्ट्रेट लाइन में दो पॉइंट मुझे गिवन है, तो यहाँ से मैं m निकाल सकता हूँ, मतलब स्लोप निकाल सकता हूँ, बिल्कुल निकाल सकता हूँ। तो m क्या होता है मेरा, y two minus y one upon x two minus x one. ये आप रिकॉल करोगे तो टू पॉइंट फॉर्म में ये बन रहा था स्लोप, है ना, तो आपको याद होगा इंट्रोडक्शन में मैंने आपको बताया था, बस यहाँ पे ये लगा दीजिए।
तो ये मेरा y two this is my y one तो ये हो जाएगा minus five minus four upon y two है minus two minus two minus one है मेरा ये। तो ये हो जाएगा minus nine upon minus three minus से माइनस कैंसिल थ्री से हो जाएगा थ्री तो m कितना आ गया मेरे प्यारे बच्चों? स्लोप आ गया मेरे पे तीन। अब मेरे पे स्लोप आ गया तो भाई आप इस वाले पॉइंट को इस पे प्लॉट करो या इस वाले पॉइंट को इस पे प्लॉट करो, क्योंकि एक स्ट्रेट लाइन में तो सेटिस्फाई करेगा इक्वेशन को तो यहाँ से मेरा क्या आ जाएगा? सी भी आ जाएगा। स्लोप तो मुझे पता ही है। तो देखो यहाँ पे आ, मैं कर लेता हूँ y equals to m x plus c अब y मेरा देखिए यहाँ पे कोई भी ले लो चलो वन और फोर ले लेता हूँ मैं। तो y यहाँ पे मेरा फोर है तो देखो फोर इक्वल्स टू एम मेरे पे अभी अभी थ्री आया x यहाँ पे वन है तो मैं वन ले लेता हूँ प्लस सी तो ये हो जाएगा four equals to three plus c ये प्लस थ्री है लेफ़्ट हैंड साइड में मैं शिफ्ट करूँगा इसे तो हो जाएगा four minus three equals to c तो ये हो जाएगा सी आ गया, जो मेरा वाई इंटरसेप्ट आ गया, वो आ गया वन तो वाई इंटरसेप्ट मेरा कितना इजीली आ गया, कितना? वन तो देखिए यहाँ से जो सी है, ये आ गया मेरा वन और जो स्लोप आ गया वो कितना आ गया? थ्री आई होप आपके समझ में आ गया होगा। बहुत ही इजी क्वेश्चन है। नेक्स्ट करते हैं ऐसी। बच्चों, हम करने वाले हैं थर्टीन क्वेश्चन और थर्टीन क्वेश्चन भी बड़ा ही इजी है। तो देखो क्या कह रहा है find the equation of line passing through the point two comma minus five and making an intercept of minus three on y axis अच्छा इंटरसेप्ट मतलब क्रॉस हो रहा है वहाँ से और इंटरसेप्ट मैंने बताया था आपको ऑन वाई एक्सेस तो इंटरसेप्ट हो रहा है मतलब ऐसे कर कर एक लाइन है और किसी पॉइंट से इंटरसेप्ट मतलब कट रही है वाई एक्सेस पे कट रहा है वाई एक्सेस पे कट रहा है तो कहीं यहाँ पे देखो माइनस थ्री का पॉइंट भी दे रखा है तो माइनस वन माइनस टू और माइनस थ्री लेट सपोज़ यहाँ पे वो पॉइंट है माइनस थ्री ठीक है तो यहाँ पे ये दूसरा इसका वाई इंटरसेप्ट कट रहा है स्ट्रेट लाइन का, ठीक है, अब यहाँ पे एक्स एक्सिस पे कहाँ पे कट रहा है तो देखो ये टू कॉमा माइनस फाइव तो मैं यहाँ लिख लेता हूँ two comma minus five two comma minus five तो ये होगा वन टू और ये होगा minus five minus three minus four और माइनस फाइव ठीक है? तो ये यहाँ कहीं हो रहा है, ठीक है? तो ये पॉइंट है यहाँ पे टू कॉमा माइनस फाइव ठीक है? और यहाँ से एक स्ट्रेट लाइन है, ऐसे कर कर, ये, ठीक है? ऐसे करके एक स्ट्रेट लाइन है। तो यहाँ पे देखिए एक स्ट्रेट लाइन है और मुझे इस स्ट्रेट लाइन का क्या निकालना है मुझे? इक्वेशन निकालनी है। तो बड़ा इजी हो जाएगा मेरे प्यारे बच्चों। यहाँ पे देखिए एक कोऑर्डिनेट मुझे गिवन है टू कॉमा माइनस फाइव दूसरा कोऑर्डिनेट यहाँ पे है ही। तो ये ये जो वाई इंटरसेप्ट इसका कोऑर्डिनेट हो जाएगा ज़ीरो कॉमा माइनस थ्री ठीक है? बस ये दो पॉइंट आ गए तो बस पहले मैं स्लोप निकाल लूँगा और फिर two point two point form से मैं इक्वेशन भी निकाल लूँगा। तो देखो यहाँ पे मैं बहुत अच्छे से करने वाला हूँ। तो यहाँ पे इसको सॉल्व करता हूँ। सबसे पहले मैं m निकाल लेता हूँ मतलब स्लोप निकाल लेता हूँ y two minus y one upon x two minus x one ठीक है? तो यहाँ पे देखिए लेट सपोज़ मैं इसको इसको मैं कर देता हूँ वाई टू इसको मैं ले लेता हूँ एक्स टू इसको ले लेता हूँ एक्स वन इसको ले लेता हूँ वाई वन ठीक है? तो ये हो जाने वाला है मेरे पे माइनस थ्री माइनस माइनस और फिर माइनस फाइव है यहाँ पे upon zero minus two right तो मैं यहाँ पे इसको सॉल्व करता हूँ फर्दर तो ये हो जाएगा minus three minus minus plus five whole upon minus two तो ये हो जाने वाला है कितना मेरे पे? ये हो जाएगा मेरे पे टू अपॉन माइनस टू और इसको काटूँगा तो ये हो जाएगा माइनस वन। तो जो मेरे पे स्लोप आ रहा है मेरे प्यारे बच्चों, वो आ रहा है माइनस वन। अब यहाँ से मेरे पे स्लोप आ चुका है तो मैं इक्वेशन निकाल लेता हूँ। इक्वेशन ऑफ़ लाइन हो जाएगा मेरे पे। इक्वेशन ऑफ़ लाइन है यहाँ पे टू पॉइंट फॉर्म है तो मैं यहाँ पे फॉर्मूला लगाता हूँ y minus y one equals to m ठीक है, x minus x one right. तो मैं यहाँ पे इसको फॉर्मूला लगाता हूँ तो ये हो जाएगा y माइनस वाई वन है मेरे पे फाइव ठीक है, देखिए यहाँ पे देखिए फाइव ठीक है, और यहाँ पे माइनस फाइव है, सॉरी माइनस फाइव है, तो ये यहाँ पे माइनस था और यहाँ पे भी माइनस होगा ना फिर इक्वल्स टू, ठीक है। अब मैं यहाँ पे सॉल्व कर देता हूँ, ये माइनस वन एक्स माइनस और वाई वन मेरे पे कितना है, y one y one y one है मेरे पे टू, तो ये हो जाएगा टू, ठीक है। अब मैं इसको यहाँ पे फर्दर सॉल्व कर लूँगा तो ये हो जाएगा y plus five equals to, इससे इसको मल्टीप्लाई, इससे इसको मल्टीप्लाई, तो माइनस एक्स प्लस टू, इसको भी लेफ़्ट हैंड साइड में और इसको भी लेफ़्ट हैंड साइड में, तो ये हो जाएगा x plus y plus five minus two equals to zero, right. तो मैं इसको आगे फर्दर सॉल्व करता हूं, ये हो जाएगा x plus y plus three equals to zero, और ये देखिए यही मेरी क्या है EQUATION OF STRAIGHT LINE हो गई, ठीक है। तो देखिए कितना इजी था ये क्वेश्चन, है ना। ऐसे ही अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। तो बच्चों हम करने वाले हैं फोर्टीन क्वेश्चन, बड़ा ही इजी है। Find the equation of straight line passing through the point this and slope is two upon five. तो चलो मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पे ना एक बार जरा थोड़ा कार्टेशियन प्लेन बनाता हूँ और देखता हूँ जरा कि हो सकता है कि नहीं हो रहा है, ठीक है। चलो देखते हैं। देखो हर चीज प्रैक्टिकली करा करो, ठीक है। तो माइनस वन कॉमा टू, तो माइनस वन यहाँ पे कहीं है, टू कहीं यहाँ पे होने वाला है, तो मैं एज्यूम करता हूँ कि पॉइंट यहाँ पे है, ठीक है वो, तो ये होगा मेरे पे माइनस वन कॉमा टू, ठीक है। अब यहाँ से कोई स्ट्रेट लाइन जा रही है, लेट सपोज वो स्ट्रेट लाइन ऐसे भी हो सकती है, ठीक है, मुझे सेकंड पॉइंट तो पता नहीं है ना, तो वो वो स्ट्रेट लाइन ऐसे भी हो सकती है, क्या पता वो स्ट्रेट लाइन ऐसी हो, क्या पता वो स्ट्रेट लाइन ऐसी हो, मुझे थोड़ी ना पता उस स्ट्रेट लाइन का, तो मैं अभी यहाँ पे तो फिगर नहीं बता सकता, ठीक है, मैं यहाँ पे ऐसे नहीं बता सकता कि कैसे स्ट्रेट लाइन है, पर यहाँ पे उसने मुझे बोला हुआ भाई स्लोप भी है आप पे और आप पे एक वन पॉइंट फॉर्म भी है, एक पॉइंट गिवन है आपको, कोई भी स्ट्रेट लाइन में एक पॉइंट आपको गिवन होगा, तो आप उससे इक्वेशन निकाल सकते हो, बिल्कुल निकाल सकते हो। तो कौन सा फॉर्मूला लगाना है मैंने, एक्स माई तो हमने फॉर्मूला लगाना है कौन सा वाला? वन पॉइंट फॉर्म का, और वो मैं लगाता हूँ y minus y one equals to m x minus x one right अब यहाँ से मैं यहाँ पे y minus Y one है मेरे पे टू इक्वल्स टू स्लोप है मेरे पे two upon five x minus और यहाँ पे देखिए जो एक्स वन है वो माइनस वन है तो माइनस वन ठीक है तो ये हो जाएगा y minus two equals to two upon five x minus minus हो जाएगा प्लस वन राइट इसको मैं इधर शिफ्ट करता हूँ तो ये हो जाएगा five y minus two equals to two x plus one right तो ये हो जाएगा five y minus five two जा टेन इक्वल्स टू हो जाएगा two two x plus two one जा टू राइट तो ये देखिए, यहाँ से मैं इस सबको उठा के लेफ़्ट हैंड साइड में, या फिर मैं एक काम करता हूँ, इसको उठा के मैं राइट हैंड में शिफ्ट कर देता हूँ तो ये हो जाएगा two x plus two minus five y plus ten equals to zero तो ये हो जाएगा two x minus five y plus twelve equals to zero so this is my answer. तो बच्चों करने वाले हैं फिफ्टीन क्वेश्चन बिल्कुल एग्जैक्टली फोर्टीन की तरह ही है। कह रहा है find the equation of straight line whose inclination अच्छा जी थीटा जो है वो 60 डिग्री है तो मैं यहाँ से इस इंक्लिनेशन से स्लोप निकाल दूँगा और यहाँ पे बोल रहा है कि इस पॉइंट से पास हो रहा है, ठीक है जीरो कॉमा माइनस थ्री तो यहाँ से एक स्ट्रेट लाइन जाती है, ठीक है, इस इस पॉइंट से पास होता है स्ट्रेट लाइन और इसका जो इंक्लिनेशन है वो कितना है? थीटा जो है वो 60 डिग्री है। तो हम इससे स्लोप निकाल लेंगे और वन पॉइंट फॉर्म का फॉर्मूले से मैं स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन निकाल लूँगा, राइट। तो यहाँ पे जो स्लोप होने वाला है, ठीक है, वो कितना हो जाएगा? टेंजेंट थीटा, और टेंजेंट थीटा मतलब टेन सिक्सटी डिग्री, और टेन सिक्सटी डिग्री हमारा कितना होता है? अंडर रूट थ्री। तो जो मेरा स्लोप आ जाएगा वो कितना आ गया? Under root three. So simple. अब मैं क्या लगाता हूँ? वन पॉइंट फॉर्म लगा दूँगा, तो यहाँ पे मैं लगा देता हूँ y minus y one equals to m x minus x one, right. तो यहाँ पे हो जाएगा y minus Y one है मेरे पे minus three equals to m है मेरे पे under root three, x minus x one है मेरे पे जीरो, राइट। तो बस अब मैं यहाँ पे सॉल्व कर लेता हूँ, y plus three equals to under root three, ठीक है, और x, ठीक है, तो ये हो जाएगा y plus three equals to under root three x. इसको मैं क्या करता हूँ, इधर शिफ्ट कर देता हूँ, या फिर मैं इसको पूरा राइट हैंड में शिफ्ट कर देता हूँ, एक ही बात है। तो ये हो जाएगा under root three x minus y minus three equals to zero. क्या बात है, है ना। ये भी इक्वेशन हो सकती है, या फिर आप इसको इधर शिफ्ट कर दो तो ये हो जाएगा y plus three under root y plus three minus under root three x equals to zero, ये दोनों इक्वेशन सही है, ठीक है। ओके, अब हम आते हैं सिक्सटीन क्वेश्चन पे। तो बच्चों ये बड़ा ही इजी क्वेश्चन है, इसमें हमें स्लोप निकालना है। ग्रेडियंट मतलब होता है स्लोप, और दो पॉइंट आपको दे रखे हैं, एक मैं करूँगा और एक आपके लिए मैं लीव करूँगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ये है जीरो कॉमा माइनस टू और एक है मेरे पे थ्री कॉमा फोर, राइट। तो ये हो जाएगा मेरा एक्स वन, ये होगा वाई वन, ये होगा एक्स टू, ये होगा वाई टू, ठीक है। तो बड़ा इजी क्वेश्चन है, स्लोप निकालना है, टू पॉइंट दे रखे हैं, तो एम हो जाएगा मेरा y two minus y one upon x two minus x one, so simple. तो ये हो जाएगा देखिए वाई टू है मेरे पे फोर माइनस एक्स वाई टू है मेरे पे फोर और वाई वन है मेरे पे माइनस टू, तो ये हो जाएगा माइनस टू ब्रैकेट पे है ना, माइनस और फिर माइनस टू। फिर यहाँ पे मेरे पे एक्स टू कितना है मेरे प्यारे बच्चों, ये है थ्री और माइनस वाई वन है मेरे पे जीरो, तो ये हो जाएगा ऐसे कर कर, है ना। तो ये हो जाएगा देखिए m equals to four plus two upon three, तो ये हो जाएगा जो स्लोप होगा वो होगा सिक्स अपॉन थ्री और ये हो जाएगा टू। तो जो मेरे पे स्लोप है मेरे प्यारे बच्चों वो आ गया टू। और ऐसे ही आपको इस सेकंड वाले को करना है, ये मैं आप तो बच्चों हम करने वाले हैं सेवनटीन्थ क्वेश्चन, और सेवनटीन क्वेश्चन बड़ा ही इजी है। देखिए यहाँ पे एक पॉइंट गिवन है ई एन एफ और ई एफ यहाँ पे मुझे गिवन है, देखो ये मैं यहाँ लिख लेता हूँ ई एन एफ, यहाँ पे मैंने ऐसे डायग्राम बनाया, ठीक है, और ये पॉइंट्स आपको अलॉट कर दिए हैं मैंने। मुझे इसका ग्रेडियंट बताना है। अब यहाँ से अगर मैं इसको ऐसे एक्सटेंड करता हूँ तो लेट सपोज इसका एक ग्रेडियंट होगा यहाँ पे, तो मुझे इस, इसका ग्रेडियंट बताना है, इसका मतलब स्लोप बताना है मुझे, ठीक है। अब यहाँ पे आपको टू पॉइंट्स गिवन है, यहाँ से मैं स्लोप भी निकाल सकता हूँ, इक्वेशन ऑफ ये ई एफ भी निकाल सकता हूँ, ठीक है। यहाँ से सबसे पहले मैं स्लोप ही निकालता हूँ, ग्रेडियंट ऑफ ई एफ, तो ठीक है। तो टू पॉइंट अब मेरे को गिवन है, तो मैं यहाँ से डायरेक्ट फॉर्मूला लगा देता हूँ, m equals to m equals to y two minus y one upon x two minus x one. अब आपको टू, दो पॉइंट्स गिवन है तो मैं डायरेक्ट फॉर्मूला लगा सकता हूँ स्लोप का। तो ये हो जाएगा मेरे बच्चों, इसको मैं लेट सपोज वाई टू ले लेता हूँ, इसको ले लेता हूँ वाई वन, इसको एक्स वन, इसको एक्स टू, कुछ भी ले लो आप, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं, आंसर सेम ही आएगा। तो ये हो जाएगा y minus four means seven minus four upon three minus zero, तो ये हो जाएगा थ्री अपॉन थ्री। और यहाँ से जो मेरे पे स्लोप आ गया मेरे बच्चों वो आ गया वन। तो यहाँ पे पहला आंसर तो आ गया मेरे पे ग्रेडियंट आ चुका है ई एफ का। अब EQUATION OF STRAIGHT LINE, अब EQUATION OF STRAIGHT LINE E F, अब ई एफ में देखिए मैं वन पॉइंट फॉर्म ले लूं, या तो मैं इसको ले लेता हूँ या तो मैं इसको ले लेता हूँ, और वन पॉइंट फॉर्म में मैं इसको पुट करूँगा तो इक्वेशन आ जाएगी, क्योंकि दोनों ही पॉइंट के लिए ये स्ट्रेट लाइन सेटिस्फाई करेगी इक्वेशन को, है ना। तो देखिए मैं करता हूँ जीरो और फोर ले लेता हूँ मैं, तो यहाँ पे मैं बहुत ईजी तरीके से करने वाला हूँ।
Y minus y one equals to m x minus x one right तो मैं इस ज़ीरो कॉमा फोर को ले लेता हूँ, ठीक है? तो ये हो जाएगा y minus four equals to m x minus zero right तो यहाँ पे हो जाएगा y minus four equals to m आया था मेरा वन तो ये मेरे पे EQUATION OF STRAIGHT LINE आ गई, ठीक है? ई एफ़ ई एफ़ की स्ट्रेट लाइन आ गई। ई एफ़ ही है ना? ई एफ़ ठीक है? हाँ इस ई एफ़ की मेरे पे इक्वेशन आ गई, ठीक है? तो ये हो जाएगा, पूरे को मैं राइट हैंड में शिफ्ट कर दूँगा तो ये हो जाएगा x minus y plus four equals to zero. तो देखिए ये भी आ गया मेरे पे। अब आ चुके हैं हम अपने लास्ट में, तो ये क्या कह रहे हैं? Coordinate of the point where the E F intersect at x axis. अब यहाँ पे ये वाला जो पॉइंट है, इस पॉइंट पे कहाँ पे एक्स एक्सिस पे ये क्या कर रहा है, इंटरसेक्ट कर रहा है। तो यहाँ पे देखिए मैं क्या कर सकता हूँ, इस पॉइंट पे, इस पॉइंट पे हमें पता है कि भाई वाई एक्सिस क्या हो जाने वाला है, जीरो, एक्स की कोई तो वैल्यू होगी, ऑब्वियस सी बात है नेगेटिव ही होगी, और यहाँ पे y क्या होने वाला है, जीरो हो जाएगा। तो मैं इस इक्वेशन में रख देता हूँ, इस इक्वेशन में मैं रख देता हूँ y equals to zero, तो मेरे पे x भी आ जाएगा यहाँ से। तो ये हो जाएगा देखो x minus zero plus four equals to zero, तो x की वैल्यू आ जाएगी मेरे पे माइनस फोर। तो यहाँ से जो मेरे पे ये पॉइंट था, ठीक है, जो y intercept था मेरे पे आंसर आ चुका है, तो माइनस फोर कॉमा जीरो हो जाएगा। तो देखिए कितना इजी है ये क्वेश्चन, है ना। चलो नेक्स्ट करते हैं। तो बच्चों हम करने वाले हैं एटीन्थ क्वेश्चन, बोल रहा है find the intercept made by the line. ये एक लाइन है, यहाँ से एक, देखिए यहाँ पे एक स्ट्रेट लाइन है, लेट सपोज दिस, और ये two x minus three y plus twelve equals to zero है, ठीक है। ये मैं ऐसी लाइन खींच दिया हूँ, एक स्ट्रेट लाइन, और यहाँ पे, और ये कह रहा है भाई बताओ ये वाला पॉइंट और ये वाला पॉइंट बताओ। ये मैंने एक मैंने ऐसी बनाया है, ठीक है, मुझे पता नहीं है स्ट्रेट लाइन कैसे भी हो सकती है, पर मैं एक अंदाजा लेकर ऐसे बना रहा हूँ आपको बताने के लिए कि भाई इस पॉइंट पे और इस पॉइंट पे क्या होने वाले हैं, ठीक है। तो ऑब्वियस सी बात है, अगर ये पॉइंट है, इस पे अगर मैं इस पे ये, ये वाला जो पॉइंट होगा तो ये क्या होने वाला है, देखो इसमें y इक्वल्स टू जीरो हो जाएगा और इस पे क्या हो जाएगा x इक्वल्स टू जीरो, ठीक है। तो बस मुझे यही करना है और मेरे पे y axis और x axis आ जाने वाले हैं। तो देखिए करते हैं इसको, आ, मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ two x minus three y plus twelve equals to zero, ठीक है। तो ये यहाँ पे देखिए एटीन क्वेश्चन में करने वाला हूँ। जो लाइन है अगर वो आ, एक्स एक्सिस पे टच होती है तो y इक्वल्स टू जीरो हो जाएगा एट एक्स एक्सिस, मैं लिख लेता हूँ, तो y इक्वल्स टू जीरो हो जाएगा। तो देखो two x minus three into zero plus twelve equals to zero, तो ये जाएगा two x equals to minus twelve और x हो जाएगा मेरे पे माइनस सिक्स, ठीक है। तो ये, ये जो मैंने अंदाजा लिया था ये इधर नहीं होगा, कम से कम कहीं इधर होगा, है ना, इसलिए मैंने बोला था कि ऐसे करके मैं ये मैंने आपको लेट करके बताया था कि एक अंदाजा लेकर बता रहा हूँ, ठीक है। ऐसी सिमिलरली Two x minus three y plus twelve equals to zero है, ठीक है। ऐसी सिमिलरली अगर लाइन एट वाई एक्सिस है, ठीक है, अगर लाइन एट वाई एक्सिस है तो x equals to zero हो जाएगा, तो ये हो जाएगा zero minus three y equals to ये प्लस ट्वेल्व इधर आके माइनस ट्वेल्व, ये माइनस से माइनस कैंसिल आउट, तो y हो जाएगा मेरे पे थ्री फोर जाए, है ना। तो y मेरे पे हो गया क्या, आ, फोर और x हो गया मेरे पे माइनस सिक्स। तो यहाँ पे जो इसके कोऑर्डिनेट होंगे वो हो जाएगा माइनस सिक्स कॉमा जीरो और यहाँ पे जो इसके कोऑर्डिनेट होंगे वो होगा जीरो कॉमा फोर, राइट। देखिए कितना इजी है। नेक्स्ट कर तो बच्चों हम करने वाले हैं नाइनटीन क्वेश्चन, बड़ा ही इजी क्वेश्चन है, देख लेते हैं। कह रहा है find the equation of line passing through the point P and Q. P यहाँ पे देखो फाइव कॉमा वन, क्यू आपको गिवन है वन कॉमा माइनस वन, ठीक है, वन कॉमा माइनस वन, ठीक है। Hence show that the point P Q R, अब यहाँ पे जो आर है eleven comma four is a are collinear. अब ये कोलिनियर में हम पहले बाद में आएँगे, पहले मैं इक्वेशन ऑफ, अ, पी एंड ये क्यू निकाल देता हूँ, क्यू एंड पी है ना, ये वाली इक्वेशन निकाल देता हूँ पहले इस स्ट्रेट लाइन की, है ना। तो दो पॉइंट मुझे गिवन है, मैं पहले स्लोप निकाल देता हूँ। तो एम हो जाएगा मेरा y two minus y one upon x two minus x one, ठीक है। तो वाई टू में मैं कुछ भी ले लेता हूँ, ये ले लेता हूँ, ये वाला है ना, तो मैं ये वाई टू ले लेता हूँ, तो ये हो जाएगा वन माइनस फिर माइनस वन अपॉन ये हो जाएगा फाइव माइनस वन, ठीक है। तो ये हो जाएगा टू अपॉन फोर और मेरे पे जो स्लोप आ गया वो आ गया वन बाई टू, ठीक है। तो स्लोप मेरे पे आ गया वन बाई टू, ठीक है। अब मुझे equation of, equation of line निकालनी है, कोई भी ले लो, मैं ये ले लेता हूँ, ठीक है। तो ये हो जाएगा देखो मेरा, ये वन पॉइंट फॉर्म ले लेता हूँ, इससे मेरी इक्वेशन निकल जाएगी। एम है मेरे पे वन बाई टू, ओके। तो ये हो जाने वाला है y minus y one equals to m x minus x one, right. तो ये हो जाएगा y minus y one, y one y one यहाँ पे है, मैं इस पॉइंट को लेता हूँ वन इक्वल्स टू एम है मेरे पे one by two, one by two, x है मेरे पे फाइव, एक्स, एक्स वन है मेरे पे फाइव, सॉरी यहाँ पे एक्स माइनस यहाँ पे ये देखिए फाइव, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ फाइव, ठीक है। तो ये देखिए यहाँ से आ, इस टू को मैं इधर मल्टीप्लाई करूँगा तो ये हो जाएगा वाई माइनस वन ब्रैकेट में two equals to x minus five, ठीक है। तो ये हो जाएगा two y minus two equals to x minus five, ठीक है। ओके, इस पूरे को मैं राइट हैंड में शिफ्ट कर देता हूँ, तो x minus five minus two y plus two equals to zero, तो ये हो जाएगा x minus two y minus three equals to zero. तो ये मेरी इक्वेशन आ गई, ठीक है, इस लाइन की। अब ये कह रहा है भाई ये बताओ कि ये कोलिनियर है कि नहीं है। कोलिनियर क्या होता है बच्चों? कोलिनियर होता है कि भाई एक स्ट्रेट लाइन है और इसी स्ट्रेट लाइन में ऐसे पॉइंट्स है, इसी स्ट्रेट लाइन में ये पॉइंट्स हैं सारे के सारे, इसी को क्या बोला जाता है? कोलिनियर। अब ये कैसे पता चलेगा कि भाई ये इसी स्ट्रेट लाइन में ये पॉइंट्स है? अगर मैं 11,4 को इस पे पुट करूंगा, 11,4 है ना वो, हाँ 11,4 को अगर मैं इस पे पुट करता हूं तो भाई आ, ये सेटिस्फाई करनी चाहिए इक्वेशन। सेटिस्फाई मतलब कि भाई आ, ये इक्वेशन को पूरा फुलफिल करनी चाहिए, ये इक्वल्स टू जीरो के बराबर आना चाहिए। अगर मैं यहाँ इस पे रख दूं तो भाई left hand side equals to right hand side आना चाहिए, ठीक है। राइट हैंड साइड मेरा जीरो है और लेफ्ट हैंड साइड में ये है, तो मैं इस पे इक्वेशन पुट करता हूँ, देखते हैं जीरो आ रहा है कि नहीं आ रहा। अगर जीरो आ रहा है तो ये कोलिनियर होगा। तो देखते हैं यहाँ पे x minus two y minus three equals to zero, ठीक है। तो यहाँ पे x है मेरे पे 11, तो ये हो जाएगा 11 माइनस टू इंटू वाई है मेरे पे 4, तो ये हो जाएगा 4 माइनस थ्री इक्वल्स टू जीरो। तो देखते हैं यहाँ पे 11 माइनस फोर टू जा eight minus three equals to zero, तो देखो एट नाइन टेन इलेवन, तो हो गया eleven minus eleven equals to zero. तो देखिए यहाँ पे ये हो गया मेरा जीरो, तो ये सेटिस्फाई कर रहा है इक्वेशन को। तो मैं ये, मैं ये बोलूंगा कि yes P Q R is collinear, yes P Q R are collinear है ना, ठीक है। तो बड़ा तो बच्चों अब करने वाले हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, और ट्वेंटी में यहाँ पे मुझे पॉइंट्स दे रखे हैं ए बी एंड सी। यहाँ पे मैं सिर्फ बी को ही प्लॉट कर सकता हूँ क्योंकि ए एंड सी के कोऑर्डिनेट्स मेरे पे ए नहीं है, यहाँ पे यहाँ पे ए थ्री है, यहाँ पे फाइव ए है। अब यहाँ पे तो मैं इसको प्लॉट नहीं कर सकता, और बहुत अच्छी बात है कि दो हज़ार चौदह में भी आ रखा है। तो देखो आ, करते हैं, आ, बोल रहा है A B and C are collinear. अच्छा ये कोलिनियर है, कोलिनियर मतलब आपको मैंने इससे प्रीवियस क्वेश्चन में बताया कि भाई स्ट्रेट लाइन है, तो कोलिनियर मतलब एक ही स्ट्रेट लाइन में तीनों पॉइंट्स हैं, है ना। तो इसका मतलब अगर मैं ए, लेट सपोज इसको ए ले लेता हूँ, इसको बी ले लेता हूँ और इसको सी ले लेता हूँ, तो ए बी का स्लोप, जो स्लोप ऑफ ए बी होगा वही स्लोप ऑफ बी सी भी तो होगा, होगा कि नहीं होगा? बिल्कुल होगा, क्योंकि कोलिनियर है। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे एक काम करते हैं, ए बी सी का स्लोप ले लेते हैं। तो स्लोप ऑफ ए बी, तो यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ y two minus y one upon x two minus x one, ठीक है। ऐसी सिमिलरली अब मैं बी सी, ये ए बी का है, ठीक है, ऐसी मैं अब बी सी का भी लिख लेता हूँ, तो होगा y two minus y one upon x two minus x one. अब यहाँ पे देखो ए बी सी यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ, ए के कोऑर्डिनेट्स है ए कॉमा थ्री, बी के है टू कॉमा वन और सी के है फाइव कॉमा ए। अब यहाँ पे देखो मैं इसको करता हूँ, लेट सपोज मैं ए बी ले रहा हूँ, तो मैं यहाँ पे वाई टू को ले लेता हूँ वन, वाई वन को ले लेता हूँ थ्री, तो ये हो जाएगा one minus three upon two minus a equals to B C में मैं इसको वाई टू ले लेता हूँ, इसको वाई वन ले लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे हो जाएगा देखो a minus one upon five minus two, ठीक है जी। अब यहाँ पे देखिए मेरे पे मिल चुका है, मैं इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करता हूँ और यहाँ से मेरे पे एक इक्वेशन आने वाली है। तो ये हो जाएगा वन, ये हो जाएगा देखो वन माइनस थ्री हो जाएगा माइनस टू, क्रॉस मल्टीप्लाई किया तो फाइव माइनस टू कितना हो जाएगा, फाइव माइनस टू ये हो जाएगा थ्री, ठीक है। यहाँ हो जाएगा ए माइनस वन और हो जाएगा टू माइनस ए, ठीक है। अब मैं यहाँ पे कर लेता हूँ तो ये हो जाएगा देखिए थ्री टू या minus six, minus six equals to, अब मैं यहाँ से इसको मल्टीप्लाई करता हूँ, ये हो जाएगा two a minus a square minus two, ठीक है, और ये हो जाएगा प्लस ए, ठीक है जी। तो ये हो जाने वाला है मेरे पे, इस पूरे को मैं शिफ्ट कर देता हूँ इधर, तो पहले मैं इसको यहीं पर प्लस कर देता हूँ, तो ये हो जाएगा three a minus a square minus two, ठीक है। अब मैं इस पूरे को शिफ्ट कर देता हूँ इधर लेफ्ट हैंड में, तो ये हो जाएगा a square minus three a minus six plus two equals to zero. तो ये क्वाड्रेटिक बन गई, क्वाड्रेटिक तो आपको सॉल्व करनी आती ही होगी, है ना, नहीं आती तो आ, भगवान आपकी हेल्प नहीं कर सकता अगर नहीं आती तो, सही बता रहा हूँ मैं आपको। Minus four equals to zero. अब यहाँ पे क्वाड्रेटिक आप सॉल्व कर लेना, ठीक है, ये आपका काम है, ये मेरा काम नहीं है। और यहाँ पे से ए की वैल्यू आ जाने वाली है मेरे पे माइनस वन और फोर, तो यहाँ पे सेटिस्फाई इस कंडीशन अगर मैं माइनस वन रखता हूँ तो माइनस वन सेटिस्फाई नहीं करेगा इक्वेशन को, दोनों इक्वेशन में रखोगे तो सेटिस्फाई नहीं करेगा, तो एक मैं रखूंगा ए इक्वल्स टू फोर, ठीक है। अब यहाँ से देखिए मैं स्लोप अब आराम से निकाल सकता हूँ, तो स्लोप ऑफ ए बी रखो या बी सी रखो, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं। तो ये देखो स्लोप ऑफ ए बी रख देता हूँ, ठीक है। तो स्लोप ऑफ ए बी से मैं क्या निकाल सकता हूँ अपना स्लोप, तो one minus three upon two minus slope कितना था मेरा फोर, है ना, तो बस यहाँ पे मैं फोर लिख लेता हूँ, तो ये हो जाएगा कितना minus two upon minus two, तो ये हो जाएगा वन। तो स्लोप कितना आ गया मेरे प्यारे बच्चों, आ गया मेरे पे वन। अब मुझे EQUATION OF STRAIGHT LINE निकालनी है, यही बोला हुआ ना इसने, EQUATION OF STRAIGHT LINE, ठीक है, बस आ गया। अब तो मैं निकाल सकता हूँ। तो यहाँ पे EQUATION OF STRAIGHT LINE मैं इसको रख लेता हूँ टू और वन को, है ना, तो मैं इसको यहाँ पे पुट कर देता हूँ। एक पॉइंट है मेरे पे, तो यहाँ लिख लूंगा मैं y minus y one equals to m x minus x one, right. तो अब मैं इसको यहाँ पे सॉल्व करता हूँ। यहाँ से मैं स्ट्रेट लाइन इक्वेशन निकाल सकता हूँ। यहाँ पे देखो एक पॉइंट है, तो मैं यहाँ पे वन पॉइंट फॉर्म में इस पे डाल देता हूँ, तो ये हो जाएगा वन इक्वल्स टू एम है मेरे पे वन आया था, टू माइनस X minus two sorry x minus two है ना? तो ये हो जाएगा देखो y minus one equals to x minus two इस पूरे को मैं शिफ्ट कर देता हूँ इधर राइट हैंड में तो ये जाएगा x x minus two minus y plus one equals to zero तो ये हो जाने वाला है x minus y minus one equals to zero ठीक है? तो ये मेरी आ गई स्ट्रेट लाइन तो कितना ईजी है बच्चों, ऐसे ही अब हम हमें नेक्स्ट वाला क्वेश्चन करना है।